बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अजीज़ तालिब इल्मों, हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर सिक्स का लेक्चर नंबर फोर। और आपको याद है कि हमने लेक्चर नंबर थ्री में हमने बात को छोड़ा था किसके ऊपर, ग्राम स्टेनिंग पे और with the characteristics of what the last feature of cell envelope, that is basically cell wall. और अब सेल वॉल को पढ़ने के बाद अब हम शुरू करने वाले हैं जाहिर है cell membrane. So let's go to the features of cell membrane. Let's start with the cell membrane. तो स्टूडेंट्स, अगर हम किसी एक बैक्टीरियम की स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर लेते हैं, से कि अगर ये मेरे पास कोई बेसिलस है, राइट, तो डेफिनेट बात है कि इसमें आ, सबसे बाहर क्या प्रेजेंट होगी, जाहिर है सेल वॉल। फॉर एग्जांपल कि मैंने इस पर्टिकुलर सेल वॉल को ऐसे ड्रॉ कर दिया, राइट, तो इस सेल वॉल के अंदर जो चीज मुझे नजर आएगी दैट इज cell membrane. इसका मतलब ये है कि लोकेशन में cell membrane lies beneath cell wall. तो लिख रहे हैं यहाँ पे लोकेशन में कि इट लाइज बीनीथ। जब मैं वर्ड यूज करता हूँ स्टूडेंट्स बीनीथ, तो इसका मतलब होता है नीचे। इसका मतलब स्टूडेंट्स क्या होता है, नीचे। तो ये सेल वॉल के नीचे प्रेजेंट होती है, बीनीथ सेल वॉल, राइट। और अगर आप लोग इसकी स्ट्रक्चर की बात करो तो स्ट्रक्चर के लिहाज से स्टूडेंट्स ये क्या होती है, it is very soft, it is delicate, it is elastic and still it is tenacious. मेरी इतना आसानी से नहीं फट जाती है, अगरचे ये बहुत डेलिकेट और सॉफ्ट है। और इसकी डेलिकेसी, सॉफ्टनेस और टेनेशियसनेस में जाहिर है इसके केमिकल कंपोजिशन का बहुत ज़्यादा हाथ है। और अगर आप इसे कोई और नाम देना चाहें तो जाहिर है आप चैप्टर नंबर फोर में पढ़ के आए हैं कि हम उसे बोलते हैं क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहने की रीज़न भी यही है कि it is surrounding basically the whole what, cytoplasm, इसलिए इसका नाम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी है। फिर अगर हम लोग स्टूडेंट्स इसकी आखिरी चीज पे आए जिसका नाम क्या है, इसके फंक्शन, तो फंक्शन जैसे मैंने पहले बहुत सारा रिलेट करता है स्ट्रक्चर के साथ, तो इसके लिहाज से हमें एक चीज़ और अंडरस्टैंड यहाँ पे करनी चाहिए कि क्या हमारे प्रोकैरियोट की सेल वॉल और यूकैरियोट की सेल वॉल एक जैसी है, सॉरी cell membrane. कि इस पर्टिकुलर फंक्शन को स्टडी करने से पहले हमें एक बात को और गौर से देखना चाहिए, और वो ये है कि क्या जो हमारे यूकैरियोट है और हमारे प्रोकैरियोट है दोनों की cell membrane एक जैसी है। तो answer is no, there is a difference between the chemical composition of a eukaryote and a prokaryote. For example difference हम देखेंगे स्ट्रक्चर में कि जो हमारे यूकैरियोट्स हैं।
कि जो हमारे यूकैरियोट्स हैं उनके अंदर concentration of sterol and cholesterol is sterols and cholesterol वो ज़्यादा होती, या सम टाइम ये भी कहा जा सकता है कि इनके अंदर ये चीज़ें पाई ही नहीं जाती। तो ये जो डिफरेंस है वो बेसिकली रिलेट करता है किसके साथ, उनके फंक्शनल डिफरेंस के साथ भी। Because कि आपको पता है बायो के बायो में और केमिस्ट्री में हम लोग हमेशा ये बात करते हैं कि structure is related to function and function is related to structure. तो फंक्शन इसके हमारे पास क्या है स्टूडेंट, बड़ी सिंपल सी बात है कि ये कंट्रोल करेगी, इट कंट्रोल्स व्हाट, मूवमेंट। भाई अगर हम मूवमेंट की बात कर रहे हैं तो जाहिर है यहां से कोई ट्रक और बस तो गुजरनी नहीं है, यहां से क्या गुजरेंगे, जाहिर है मॉलिक्यूल्स। तो मॉलिक्यूल्स की मेरे पास क्या टाइप हो सकती है, दो, यानी कि it will either control the movement of inorganic substances, right. और जब मैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंस की बात करूं तो जाहिर है उसमें से हमारे सॉल्ट्स, कुछ एसिड के फ्रैक्शंस, कुछ हमारे पास बेस के फ्रैक्शन, कुछ सॉल्ट्स की चीज़ें, तो जाहिर है वो यहाँ पे चाहिए होंगी। और या फिर इन्हें चाहिए होंगे कोई ना कोई हैवी मेटल्स जो इनके बॉडी के एंजाइम्स के को एंजाइम के तौर पे या को फैक्टर के तौर पे उसकी हेल्प कर रहे होंगे। और दूसरी चीज़ें जो चाहिए हैं डेफिनेटली वो क्या है स्टूडेंट्स, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस। मैंने डेलिबरेटली इसको ऑर्गेनिक को ब्लैक से लिख रहा हूँ और उसकी रीज़न हमारे पास ये स्टूडेंट्स के इसकी वजह से आपको समझ आएगी कि इसमें जो सेंट्रल स्केलेटन है वो क्या है, कार्बन, राइट। तो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की मूवमेंट को भी कंट्रोल करेगा cell membrane. अब जब मैं ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की बात करूंगा तो जाहिर है इसमें आपको नजर आएंगे carbohydrates, proteins, lipids and for example vitamins and then coenzymes etcetera, right. Carbohydrates, proteins, lipids, vitamin and coenzyme etcetera. तो जितनी भी चीजें हमारी सेल के अंदर आ रही हैं या जा रही हैं उसको किसी तौर से भी कंट्रोल नहीं करती सेल वॉल। उसको कंट्रोल करने वाली जो चीज है उसका नाम क्या है, cell membrane. So let's move to the next thing. और वो नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है, Cytoplasmicmatrix. और अगर हम इस Cytoplasmicmatrix की बात करें तो मैट्रिक्स का मतलब स्टूडेंट्स you know space होता है। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर बैक्टीरियम को ड्रॉ कर रहा हूं, for example something like it, तो आप लोगों को पता है कि ये बाहर वाली चीज हमारी सी एम है, it stands for cell membrane, और इसके बाहर जो चीज प्रेजेंट है that was very hard and thick, it was C W, it stands for cell wall. तो सेल वॉल के नीचे cell membrane और इसके सेंटर में ये जो चीज है मेरे पास, ये जाहिर है इसका डीएनए।
राइट। अब डीएनए से बाहर और cell membrane के नीचे, इवन इंक्लूडिंग cell membrane, जो चीज मेरे पास प्रेजेंट है उससे मैं क्या बोलता हूं, Cytoplasmicmatrix. तो मैट्रिक्स का मतलब आमतौर पर स्टूडेंट्स क्या होता है, स्पेस, राइट। अब मैं अगर इसके अंदर पाई जाने वाली चीजों को देखूं तो जाहिर है चीफली तो इसमें वाटर ही होगा, जाहिर है। और इस पर्टिकुलर वाटर के अंदर अगर हम देखें तो डिफरेंट किस्म की चीजें डिसॉल्व्ड हैं। उन डिफरेंट किस्म की चीजों में जाहिर है क्या शामिल हो सकते हैं, अगेन इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, और शामिल हो सकते हैं ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, राइट। अब बात को थोड़ा गौर से सुनिएगा। Cell membrane हमारे साइटोप्लाज्म में जो लिक्विड फ्रैक्शन है वो, और इसके अंदर जितने भी ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट है, ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है, उन सब चीजों को कलेक्टिवली अगर मैं कोई नाम देना चाहूं तो वो क्या है स्टूडेंट्स, प्रोटोप्लास्ट। तो यहां पे आप लोगों ने सब चीजें लिख देनी है। फॉर एग्जांपल आप लोगों ने cell membrane को इंक्लूड कर देना है, आप लोगों ने साइटोप्लाज्म को इंक्लूड कर जिसमें सारा वाटर शामिल है वो इंक्लूड करेंगे, और जितने भी इसके अदर पार्ट्स हैं उन सबको आप ऐड करके एक नाम देना चाहें तो वो क्या कहलाएगा, प्रोटोप्लास्ट। अब यहां पे ऑर्गेनेल्स या पार्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं जी, उसमें हमारे पास शामिल हो सकता है students what, number one is nucleoidregion, means nucleus का रीजन शामिल हो सकता है, and then we may have plasmids, then we may have ribosomes, then we may have mesosomes, and then we may have two more things. One of them is called as, for example, cyst, other one may be called as spore, and still third thing may be the granules. तो इन सारी की सारी चीजों को मैं कलेक्टिवली क्या बोल सकता हूं स्टूडेंट्स, साइटो सॉरी Cytoplasmicmatrix. इन तमाम के तमाम ऑर्गेनेल्स को, mean part of the cells को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे अप टू ribosomes, राइट। तो हम स्टार्ट करें किसके साथ, nucleoidregion के साथ। So that is somewhere here, हम इस वक्त यहां खड़े हैं, here and then here, right. So बात यह स्टूडेंट्स कि सबसे पहले इसकी लोकेशन हम देखेंगे। आपके लिए मैंने यहाँ डायग्राम पहले से ड्रॉ की हुई है, तो you can see कि ये जो मेरे पास इसका हेरिडिटरी मटेरियल है जिससे मैं डीएनए बोल रहा हूं, आप जरा इसकी पोजीशन को देखिए तो आपको पता चलेगा कि इसको न्यूक्लियस कहने की क्या वजह है। Basically nucleus is a geometrical position कि ये जो पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं ये किसी भी सेल के बिल्कुल सेंटर में एग्जिस्ट करते हैं। न्यूक्लियस मीन सेंटर। तो न्यूक्लियस मेरे पास वो जगह है जो किसी भी चीज के एन वस्त में सेंटर में पाई जाए। तो इस लिहाज से आपको पता होना चाहिए कि it lies, it lies close to the centre, ठीक है, और it lies exactly in the centre और इन द सेंटर। जैसे कि आप लोगों पढ़ के आए हैं कि जो हमारे एनिमल सेल्स हैं उनमें ये बिल्कुल वाकई सेंटर में होता है, लेकिन प्लांट सेल्स में due to presence of vacuole it has been pushed to one side. अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें स्टूडेंट्स तो it is, it is not, it is not bounded by a nuclear membrane. इसके बाहर कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन शामिल नहीं होती। एक बात। दूसरी बात यह है कि ये एक सिंगल, सिंगल सर्कुलर डीएनए है, बस एक गोल सा डीएनए है और कितना है, वन। जाहिर है स्टूडेंट्स, अगर मेरे पास नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स वन हो तो हम उसे नाम कर देते हैं हैप्लॉइड, हाप्लॉइड। हाप्लॉइड का वर्ड निकला है half ploid, right, means one N, because usually number of chromosome is diploid. तो डाइप्लॉइड का आधा मोनोप्लॉइड भी कहलाता है। देयरफॉर हाप्लॉइड और monoploid is the same thing. तो यहां पे ये क्या कहलाएंगे, वन एन, राइट। अगली बात, अगर आप इस पर्टिकुलर सेंट्रल मॉलिक्यूल को देखना चाहते हैं किसी भी कीड़ा की बॉडी में, तो आप लोगों को करना पड़ेगा इसको स्टेन। और अगर आप इसको स्टेन करना चाह रहे हैं तो हमारे पास क्रोमोसोम्स को स्टेन करने के लिए एक डिफरेंट स्टेन, एक यूनिक स्टेन इस्तेमाल होता है, उसे हम लोग नाम देते हैं Feulgen stain. This particular stain has a greater affinity. इसको न्यूक्लियस और डीएनए बड़ा पसंद है, राइट। तो जो ही हम इसको ऐड करते हैं तो ये फिल्गन स्टेन जाके सीधा क्रोमोसोम से बाइंड होता है, डीएनए से बाइंड होता है। इसकी एफिनिटी, इसकी चाहत किसके लिए, डीएनए के लिए, वो इट इज अबव बोर्ड, कोई शक ही नहीं है। तो ये सीधा जाके उससे अटैच हो जाता है।
अब एक बात आपने बहुत ज्यादा गौर से सुननी है स्टूडेंट्स, कि हम डीएनए को देखें तो डीएनए एक बहुत लंबा चौड़ा स्ट्रक्चर है, राइट? लेकिन उसके ऊपर जो इंफॉर्मेशन है, अगर हम उसे बुक्स की फॉर्म में लिखना शुरू करें तो हम उसके ऊपर कई बुक्स कवर कर सकते हैं। लेकिन अल्लाह ताला इतनी ज़्यादा बड़ी इंफॉर्मेशन को एक छोटी सी जगह में कैसे पैक कर लेता है, it is called as the marvel of God, right? तो हम इसी मार्वल ऑफ गॉड यानी कि डीएनए की बात करें अगर, तो आप देखेंगे कि इकोलाई की जो इकोलाई की जो डीएनए की लेंथ है, it is just one four triple zero N M. तो जितनी भी बैक्टीरिया की इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी छोटी सी माइक्रोस्कोपिक स्पेस के अंदर फिल कर दिया। Therefore it is called as a marvel of God, right students? तो ये इंफॉर्मेशन भी आप लोगों के माइंड में हमेशा रहनी चाहिए। Now we want to move to the next organelle और part of the bacterial cell that is called as a plasmid. अब अगर आप plasmid की बात करें स्टूडेंट्स, तो प्लाज्मिड्स बैक्टीरिया की बॉडी में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है इन द Cytoplasmicmatrix. कोई यहां प्रेजेंट है, कोई यहां प्रेजेंट है, कोई यहां प्रेजेंट है, राइट? तो आप लोग इसको लेबल कर सकते हैं एज what? Plasmid. सवाल ये है कि लोकेशन तो पता चल गई कि it is distributed in the cytoplasm, तो सवाल ये है कि इसकी केमिकल नेचर क्या है? तो answer is these are extra chromosomal, extra chromosomal pieces of DNA है। भाई है तो ये डीएनए के पीसेस, लेकिन ये डीएनए से जुदा हो गए हैं, सेपरेट हो गए, और सेपरेट होने के बाद उन्होंने किस जगह पर रहना पसंद किया? Cytoplasm. What is its advantage? इसका एडवांटेज स्टूडेंट हमारे पास ये है कि इससे इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को जेनेटिक वेरिएशंस हासिल होती।
राइट। फिर अगली बात स्टूडेंट्स ये है कि जेनेटिक वेरिएशन का इस ऑर्गेनिज्म को सुपेरियरिटी कैसे मिलती है। जेनेटिक वेरिएशन से सुपेरियरिटी ऑब्टेन होगी बिकॉज कि इस particular extra chromosomal piece of DNA के ऊपर बहुत ज्यादा वैल्यूएबल इंफॉर्मेशंस लिखी होती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रेजिस्टेंस प्रेजेंट होती है against antibiotics, resistance against antibiotics. इसका क्या मतलब? मिसाल के तौर पे I am a doctor और आप मेरे पास एक केस लेकर आते हैं। Now I am a literate person, मुझे ये बात पता है कि आप लोगों की बॉडी में एंटीबायोटिक के गलत इस्तेमाल से प्रॉब्लम आ सकती है। तो मेरी ख्वाहिश हमेशा ये होगी कि मैं आप लोगों को पहले एक लो पावर वाली एंटीबायोटिक दूं, फिर मैं आप लोगों को थोड़ी सी और पावर वाली दूं, फिर और पावर वाली दूं। तो अगर आपका कोई जानने वाला मेरे पास आएगा और मैं उसे लो पावर एंटीबायोटिक दूं फॉर एग्जांपल, और अगर उस ऑर्गेनिज्म की बॉडी में पाया जाने वाला bacterium it is provided with the plasmid that has got a gene for antibiotic resistance, तो मेरी वेल सिलेक्टेड मेडिसिन उस बैक्टीरिया का कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी, because it has a armory, it has a shield, it has a defence against my antibiotic. अब मेरी एंटीबायोटिक सिलेक्ट, जो सिलेक्टेड एंटीबायोटिक थी उसका नुकसान हुआ किसको? मेरे पेशेंट को। लेकिन फायदा किसको हुआ? बैक्टीरिया को, क्योंकि इस पर्टिकुलर जीन की वजह से ये वाला बैक्टीरिया मरने से बच गया। आप लोग ये कहेंगे जनाब सर को तो आता जाता ही कुछ नहीं है, उनकी मेडिसिन तो फर्क ही कोई नहीं पड़ा, so let's move to the quack. आप किसी क्वैक के पास चले जाओ। अब क्वैक क्या करेगा? आप लोगों को पहले ही नंबर पे जो उस वक्त की सबसे स्ट्रॉन्ग मेडिसिन होगी वो दे, दे, दे देगा। अब रिजल्ट क्या हुआ? जाहिर है उस नई इंट्रोड्यूस्ड मेडिसिन के अगेंस्ट चूंकि बैक्टीरिया ने अभी रेजिस्टेंस डेवलप नहीं की, उसके plasmid में इंफॉर्मेशन कोड नहीं हुई, तो वो ऑर्गेनिज्म जल्दी से ठीक हो जाएगा। तो आप ये समझेंगे जनाब कि एक क्वालिफाइड डॉक्टर से तो एक क्वैक बेहतर है, हालांकि यू आर रॉन्ग। हमेशा सबसे पहले लो पोटेंसी एंटीबायोटिक देनी चाहिए और उसके बाद ग्रेजुअली एंटीबायोटिक्स की रेजिस्टेंस को फेस करते हुए ऊपर जाना चाहिए, ना कि हम नंबर वन पे ही एक ऐसी मेडिसिन सेलेक्ट कर लें कि जो फ्यूचर में हमें नुकसान पहुंचा सकती हो, क्योंकि जितनी मेडिसिन स्ट्रांग होती चली जाएगी उसका इफेक्ट आप लोगों के किडनीज और लिवर पे उतना ही बढ़ता चला जाएगा। राइट, सो बिलीव कि your doctors they are literate person and they know how to tackle the problem and what could be the safest medicine for the patient. Right students? लेकिन बहरहाल इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का बैक्टीरिया को फायदा होता है। इसके अलावा इन पर्टिकुलर प्लाज्मिड्स के ऊपर हैवी मेटल के अगेंस्ट रेजिस्टेंट जीन्स भी प्रेजेंट होती हैं, genes against heavy metal, right, heavy metal से अगेंस्ट भी हो सकता है। फिर इसके ऊपर जीन्स हो सकते हैं अगेंस्ट हैजर्डुअस, हैजर्डुअस मेटाबोलाइट्स, तो ऐसी चीजें जो उसके मेटाबॉलिज्म को खराब कर सकती हैं उसके अगेंस्ट भी इसके पास क्या प्रेजेंट है, जीन प्रेजेंट है। Same is the case here कि जिस बैक्टीरिया के पास ये plasmid है वो उस plasmid को अपने नॉर्मल जीनोम में ऐड भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं to develop resistance against any abnormal environmental condition. It means having plasmid is better than not having the plasmid. So plasmids are blessing for the bacteria. अब अगली बात यह है स्टूडेंट्स कि एप्लीकेशन क्या है इस पर्टिकुलर ऑर्गेनेल की। तो आंसर ये है कि हजरत इंसान ने, ह्यूमन बीइंग ने इस पर्टिकुलर ऑर्गेनेल को यूज किया है किसके लिए? Humans are using particular organelle for genetic engineering. Genetic engineering. अब जेनेटिक इंजीनियरिंग से मुराद क्या है कि इसके जरिए से हम डिफरेंट किस्म की जीन्स को मॉडिफाई करके ह्यूमन वेलफेयर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आप लोगों के पार्ट टू में एक कंप्लीट टॉपिक, एक कंप्लीट चैप्टर प्रेजेंट है। जब हम वहां पे जाएंगे तो इनको अप्लाई करके देखेंगे कि ये plasmid ह्यूमन वेलफेयर के लिए कैसे इस्तेमाल हो सकते हैं, राइट। बैक्टीरिया उसको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहा है और जब हमने ये सलाहियत ऑब्टेन कर ली कि हम उनको बाहर निकालें, उनको मॉडिफाई करें, उसमें इंसान की पसंद की जीन इंसर्ट करें और फिर इंसान की पसंद की चीजें बैक्टीरिया से बनवाएं, तो इसको हम लोग बोलते हैं genetic engineering. So let's move to the next topic, और वो नेक्स्ट टॉपिक है स्टूडेंट्स क्या, mesosomes. और एज यूजुअल मैं सबसे पहले डिस्कस कर रहा हूँ इनकी क्या लोकेशन। तो लोकेशन के एतबार से स्टूडेंट्स ये है कि ये, ये वाले ऑर्गेनल्स ये cell membrane के साथ ही एसोसिएटेड हैं समवेयर here. आपको पता चल गया होगा कि इसके बाहर जाहिर है क्या प्रेजेंट है, cell wall. So cell wall के नीचे cell membrane के साथ एसोसिएटेड है ये वाले ऑर्गेनल्स। ये ऑर्गेनल्स बनते कैसे हैं? तो आंसर is, मैंने लिखा हुआ है आप लोगों के लिए पहले से, बाय the इनवेजिनेशन। अब मैं इसको जरा मोटा लिखता हूं आप लोगों ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। बाय द इनवेजिनेशन, इनवेजिनेशन, इनवेजिनेशन का मतलब होता है बाय द इनवर्ड फोल्ड्स।
राइट। अगर आप लोगों के पास कोई एक दुपट्टा है फॉर एग्जांपल और आप उसकी डिफरेंट किस्म की फोल्ड्स बना लेते हैं तो हम उसे बोलेंगे कि किसी पॉइंट से दुपट्टा है वो अंदर की तरफ गया हुआ है और उस किसमें डिवाइड हो गया, इनटू फोल्ड्स, राइट। तो वो जो फोल्डेड दुपट्टा है ये किसी स्टैक की फॉर्म में भी हो सकता है, राइट, वो किसी लेयर की फॉर्म में भी हो सकता है। तो इस पर्टिकुलर चीज को हम बोलते हैं क्या, इनवर्ड फोल्ड्स और इन्वेजिनेशंस, राइट। अब अगली बात यह है कि इनसे बनने वाली फोल्ड्स या इस तरीके से बनने वाली स्टैक्स या हमारे पास लेयर्स, राइट, ये किस किस किस्म के फंक्शंस परफॉर्म कर सकती हैं। तो आप लोगों की बुक ने इनके हमें चार डिफरेंट यूनिक फंक्शंस दिए हुए हैं। नंबर वन स्टूडेंट्स मेरे पास क्या है, सेल डिवीजन, कि जब आपने सेल्स को डिवाइड करवाना है तो उसके लिए जो सिग्नल्स हैं वो बेसिकली इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर ऑर्गेनेल से आ रहे होते हैं। Number two is replication of DNA. तो जब हमने डीएनए को रेप्लिकेट करवाना है तो उसमें भी इस तरफ से बहुत अहम रोल प्ले किया जाता है। फिर उसके बाद स्टूडेंट्स जो इंपॉर्टेंट थिंग है दैट इज रेस्पिरेशन, यानी कि समझा जाता है कि जो रेस्पिरेटरी एंजाइम्स हैं वो भी इन्हीं के साथ एसोसिएटेड हैं, राइट। रेस्पिरेटरी एंजाइम्स और रेस्पिरेटरी एंजाइम्स के बाद जो आखिरी चीज हमारे पास आती है स्टूडेंट्स वो क्या है, एक्सपोर्ट ऑफ एक्सपोर्ट ऑफ एक्सोसेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर, मीन टू से कि सेल के बाहर, एक्सो का मतलब ही होता है बाहर, एंडो का मतलब होता है अंदर, एक्स्ट्रा और एक्सो का मतलब होता है आउटसाइड। तो जितने भी हमारे पास एक्सोसेलुलर एंजाइम्स हैं उनको रिलीज करवाने में भी इन्हीं mesosomes का हाथ होता है। अब इसकी जरूरत क्या पेश आई, तो आंसर इसका यह है स्टूडेंट्स कि ऐसा हो सकता है कि बैक्टीरिया को अपनी सराउंडिंग में कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म मिले दैट कि जिसकी तरफ से उसे कोई थ्रेट एंड सिग्नल्स आ रहे हों, तो ये बैक्टीरिया भी क्या करेंगे कि ये अपने फाइटर एंजाइम्स को बाहर भेजेंगे ताकि वो उस पर्टिकुलर थ्रेट से क्या करें, निजात हासिल कर लें, get rid of that particular threat. तो उस पर्टिकुलर थ्रेट से ओवरकम करने के लिए अपने आप को ये वाले mesosomes एंजाइम रिलीज करते हैं to carry out some extra cellular digestion और exocellular digestion against its enemy, right. तो ये था स्टूडेंट्स फंक्शन किसका, हमारे mesosomes का। और फाइनली हम पढ़ने वाले हैं क्या, ribosomes. अब ribosomes का क्या लोकेशन सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे नंबर वन कि जो हमारे जो ribosomes हैं वो हमारे साइटोप्लाज्म के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं और बाज़ औक़ात ये cell membrane के साथ भी अटैच होते हैं।
राइट। तो दो जगह दो जगह एग्जिस्ट करते हैं। अगर मैं इसकी स्ट्रक्चर की बात करूं तो आपको पता होना चाहिए कि ये दो चीज़ों के मिलने से बने हुए हैं। एक है हमारे पास, याद होगा मैंने बताया था कि ribosomal RNA, right, chapter number two, right, और उसमें हमने तीन डिफरेंट टाइप्स के आरएनए पढ़े थे और उसमें से एक था राइबोसोमल आरएनए। मैंने आपको बताया था कि आपने हमेशा जो पहला आर है वो छोटा लिखना है। तो राइबोसोमल आरएनए और मेरे पास प्रेजेंट है क्या, राइबोसोमल प्रोटीन्स। इन दो चीजों की असेंबली से, यानी कि इन दो चीजों के आपस में मिल जाने से जो चीज बनती है उसे हम क्या बोलते हैं, ribosomes, राइट। अब अगर हम इसके फंक्शन की बात करें तो बिल्कुल आप पढ़े लिखे बच्चे हैं, आपको ये बात बिल्कुल याद हो गई है कि they are actively engaged in synthesis of proteins. तो ये सिर्फ और सिर्फ सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन में इस्तेमाल होती है, राइट। और आज की आखिरी बात कि राइबोसोम नंबर वन क्यों पाए जाते हैं, दोनों में, यूकैरियोट में भी और प्रोकैरियोट में भी। पॉइंट टू बी नोटेड कि राइबोसोम वो वाहिद ऑर्गेनेल है कि जो यूकैरियोट में भी होता है और प्रोकैरियोट में भी होता है। लेकिन एक बात आप ये भी गौर से माइंड में या-, याद रखें कि ribosome is not a membrane bounded organelle. और प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में जब हम डिफरेंस लिखते हैं तो हम यही एक बात बताते हैं कि प्रोकैरियोट में कोई मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल नहीं होता, जबकि यूकैरियोट में सारे के सारे ऑर्गेनेल्स मेम्ब्रेन बाउंडेड होते हैं। तो चूंकि राइबोसोम के बाहर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं है, इसलिए वो यूकैरियोट में भी पाया जाता है और प्रोकैरियोट में भी पाया जाता है, राइट। सो इट इज इंपॉर्टेंट। और दूसरी बात स्टूडेंट्स ये है कि जो मेरे पास ribosomes होते हैं बैक्टीरिया के, वो हमेशा छोटे साइज के होते हैं। ये हमने पहले भी पढ़ रखा है कि जो प्रोकैरियोट, प्रोकैरियोट का राइबोसोम है वो स्मॉल है और उसकी वैल्यू 70 स्वेडबर्ग यूनिट्स हैं। और जो हमारे प्रोकैरियोट, सॉरी, हमारे यूकैरियोट्स के यूकैरियोटिक ribosomes हैं, दे आर लार्ज और उनकी वैल्यू 80 एस होती है। That's it for today students. Again as usual मैं आप लोगों से यही कहूँगा, खुश रहें और लोगों में खुशियाँ बांटें और अपनी और अपने इर्द गिर्द वाले लोगों की बहुत ज़्यादा केयर करें। और चूँकि हम मुसलमान हैं तो हमारे पास अल्लाह की दी हुई सबसे बड़ी नेमत ईमान है, उसकी हिफाजत करें। अल्लाह ताला आपको इसकी तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।